गुड़ मॉर्निंग गाइस कैसे हैं आप सबी आई होप आप तो अच्छे होंगे अभी हम लोग भूमने वाले हैं हावडा बिरीज तो बने रहिएगा वीडियो पर और चली अब आपको मैं दिखाटाओं हावडा बिरीज का सीन कि फाइले गाईस मैं पहुंच चुका हूँ हावडा बिरीज के पास सकते हैं यह मेरे पीछे हावडा बिरीज का सीन दोस्तों जब भी भारत में इंजिनेरिंग की कारणामों की बात आती है तो उसमें यदि हावडा बिरीज का नाम ना आए तो ऐसा होई नहीं सकता और यद किसी फिल्म में कलकत्ता का सीन दिखानी हो तो उसमें हावडा बिरीज का सीन आए तो यह भी संभव नहीं है यानि कहें तो यह हावडा बिरीज ही है जो कोलकाता के मिठाई से भी ज्यादा फेमस है ऐसे हम सब तो जानते ही हैं कि हावडा बिरीज कितना फेमस है लेकिन हम आपको इस बिरीज से जुड़ी हर वो बात बताने वाले हैं, जिसे आपके भारतिय होने के नाते जानना ही चाहिए। कुलकाता और हावडा के बीच बहने वाली ये नदी जो ये हुगली नदी के नाम से जाना जाता है। यानि पहले हुगली नदी पर कोई बिरीज नहीं था। इन दो सहरों को जोड़ने का एक मात्र जर्या नाव और जहाज था। बंगाल सरकार की ओर से साल 1871 में हावडा बिरीजादे नियम पारित होने के बाद 1874 में ब्रेड फोड लेशनी लें। इस नदी पर पीपे की पूल का निर्मान कराया। उस समय यह पूल 22 लाग की लागत से बनी थी। जिसकी लंबाई 1528 फीट और चौड़ाई 62 फीट थे। फिर 1906 में हावडा इस्टेशन बना और धीरे धीरी लोगों की आवाजाही और ट्रेफिक बढ़ने लगी। तब इस नदी पर एक फलोटिंग ब्रीज यानि तैता हुआ ब्रीज बनाने का फैसला लिया गया। लेकिन पहला भी सयुद्ध होने के बाद इस ब्रीज का काम शुरू नहीं हुआ। फिर 1922 में न्यू हावडा ब्रीज कमिशन का गठन हुआ। फिर हावडा ब्रीज के लिए टेंडर जारी किया गया। फिर इस ब्रीज को बनाने के जिम्में वेतारी ब्रेथ वेट बर्न जोशन कंस्ट्रक्शन कंपनी को सौपा गया। अब अगर बात करें इस ब्रीज को बनाने की तो इसमें 26,500 तॉर इस्तिल का इस्तेमाल किया गया था अब उससमें इतना इस्तिली क total करना बहुत मुश्किल का काम था लेकिन फूल का निर्मान भी बहुत जरूरी थी लिए भारत की सबसे बड़ी इस्तिल बनाने वाली नजर से टाटा इस्टिल का ही बनाए अब इस पात मिलने के बाद बिरीज के डिजाइन तयार की गई लेकिन अंग्रेजाओं का काना था चाहें कुछ भी हो बिरीज के नीचे कोई भी पाया नहीं होनी चाहिए ताकि जहाजों को फूल के नीचे से आने जाने में कोई दिक्क 500 फीट हैं जिसके बीच एक भी खंबा नहीं है और इस बिरीज के बारे में बताया जाता है कि गर्मी के दिनों में इस बिरीज की चोड़ाई 3-4 फीट तक बढ़ जाती है और यह अपने आप में अजूगा है क्योंकि पिछले एक सदी से पूल ऐसे ही जियों के तियों गया है हावडा बिरीज दुनिया का एक मात्र ऐसा बिरीज है जिसका अभी तक उद्गाटन नहीं हुआ है क्योंकि जब यह पूल बनकर तयार हुआ था उसमें दूसरा 20 यूद होने को बिल्कुल तयार था इस यूद के दवरान जापानी से ना इस पर भारी बंबारी भी की लेकिन इस बिरीज पर कुछ खास नुकसान देखने को नहीं मिला जब यह बिरीज बनकर पूरी तरह तयार हो गया तब इसका नाम न्यू हावडा बिरीज रखा गया लेकिन वही 14 जून 1965 को गुरू रविंद्र नाथ टैगोर के नाम पर इस पूल का नाम रविंद्र से प्रितू कर दिया गया लेकिन आज भी लोग इसे हावडा बिरीज के नाम से ही जानते हैं इस बिरीज की रोचक बात यह है कि रोजाना आज सावा लाग से ज्यादा गाडियां और पांच लाग से ज्यादा आदमी इस पूल पर से बुजरती है इस पूल से जुड़ी एक और रहसे की बात है कि इस बिरीज को दीन के बारा बजे और रात के बारा बजे बंद कर दिया जाता है इसके पीछे की जो कारण है इसके अनुसार हवडा बिरीज बनाने वाले इंजिनियर्स ने इस पूल के बन जाने के बाद कहा था कि यदि यह पूल गिरता है तो यह ब बात है जो इस बिरिज के बारे में कही जाती है वह यह कि ऐसा म leaning कि हावला ब्रीज की कोई चाहिए कोई ज्री इस से अभीति ने भारत को नहीं दी है अब आप यह चाहिए के बारे में सुनकर चों गए ओंगे कि ये चाभी करती क्या थी तो ऐसा कहा जाता है ये चाभी के जरिये इस बिरीज को बड़े जहाजों को पार करने के लिए दो हिस्से में खोल दिया जाता था खेर इस बात की कोई अधिकारिक पुष्टी नहीं हुई है इसके अलावे आधोनिक इंजिनियर्स का कहना है कि बिरीज के खंबे में अब जंग लगने लगा है और इस जंग की वज़य है गुटका और पान चोकि पूल से रोजाना लाखों लोग गुटका और पान चबाते हुए गुजरते हैं और खंबे के उपर थुकते हुए निकल जाते हैं इसलिए खंबे के उपर प्लास्टिक सीट से कभर कर दी गई है इंजिनियर्स का कहना ये भी है कि खंबों की मोटाई पिछले कुछ समय से आदी हो गई है इसके अलावे 2005 में भी इस नदी से गुजर रही एक कारवो जहाज का इस पूल के बीच फस जाने के कारण इस पूल को कुछ हद तक नुपसान भी हुआ पक्षियों द्वारा भी आवड़ा बिरीज पर की जाने वाली गंदगी के कारण इस प्रेज को केमिकल लॉस हो रहा है इसलिए ट्रस्ट हर साल बिरीज से पक्षियों की गंदगी हटाने के लिए पांच लाग का टेंडर देता है और इस तरह बिरीज को पूरे पेंट करन थी और इस पूरे परिक्रिया में पांच लाग खर्श हुए थे इसके अलावे भी यह हावड़ा भी भारत के अलावे पूरे बिश्व में इत्यास का एक बड़ा धर हो रहे इसलिए इसकी सुरक्षा भी हमारी जिम्मेदारी है तो यह वीडियो आपको कैसा लगा कोमेंट करके जरूर बताइएगा अगर जनकारी अच्छी लगी हो तो जाते जाते वीडियो को लाइक जरूर कर दिजिएगा और चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर दिजिएगा ताकि फिर से आप से मिल सकें नए वीडियो के साथ तो गाइस यह था यहां का तो तो झाब बयूब बयूदा एक ज्यां जे घंट कर दो घ्यां कि अब कर दो कि अजब कर दो कि फॉर को जो जो हो कि बाल कर दो कि यह चुर आए हमें एक जो बाल कि अप